नमस्कार साथियों मैं अनिल कुमार गोतम मेरे फ्रीटे देशिन उसका चैनल में आप सभी साथियों का स्वाज़त है आज हम आप सभी साथियों को कैंसर के बारे में एक ऐसी जानकारी देने जा रहा हैं जो आज तक किसी ने नहीं दी होगी इसलिए इस वीडियो को बिना स्किप के पूरा वीडियो देखें यह वीडियो दुनिया के हर इंसाम तक पहुंचना जरूरी है इसलिए वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करते रहे आए शुरू करते हैं वीडियो प्रवदाहरन के तौर पर मैं आप सभी को एक ऐसी जानकारी देने जा रहा हूं, जो कुछ जीव ऐसे होते हैं, जो कि हमारे शरीर को हानी पहुचाते हैं, जैसे बिच्छू, बिच्छू का एक डंक हमारे शरीर को जखधोर के रख देता है, एक कीड़ा ऐसा भी होता है, जो जिसकी पेसाब भी हमारे शरीर के पड़ जाए, तो वो चाले पड़ जाते हैं, एक छोटी सी चीटी हाथे की जान ले लेती है, तो वही हल है कैंसर का, जैसे लोहे को लोहा काड़ता है, पीशे को सिसा काड़ता है, हमने ये पैसे जीव के बारे में बताने की कोशित कर रह हैं जो 2005 में हमने प्रयोग किया था एक बैल पे जिसके सरीर पर बड़े बड़े ट्यूमर थे और वो फूटते थे उनसे बहुत सारा खून बहता था तो मैं उस चीव को पकड़ के ले आया और रोटी में रखके इस बैल को तीन बार खिलाया तीन बार में है उस बैल के सारे ट्यूमर या कैंसर कुछी भी समझो वो खत्म हो गए और उस जीव से इनसान को भी उस जीव से इनसान का भी कैंसर ठीक हो सकता है ये मेरा विश्वास है इससे पहले आप लोगों तक जानकारी नहीं पहुंचा सका क्योंगी मेरे पास कोई फो करता हूं उस जीव का नाम और लाइव देखने के लिए आप लोग ज्यादा से ज्यादा कमेंट करें मेरे फ्रीडेश सीनस का चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेसन आप तक मिलती रहे ज्यादा से ज्यादा सेर होने पर ज्यादा से ज्यादा कमेंट आएंगे तो मैं उस जीव का लाइव दिखाऊंगा और उसके बारे में पूरी जानकारी आप तक पहुंचाऊंगा यह हमारी जानकारी बिल्कुल फिरी है मैं अगले वीडियो में पूरी जानकारी दूँगा इस जीव स किपे कैंसर या टूमर ठीक हो सकता है आप सभी लाखों रुपे बरबाद करने की जरूरत नहीं है हर इंसान जो गरीब हो है आमीर सभी ठीक होंगे आप लोग कोंको जानकारी हो कि को कई utka आप लोग बिना जानकारी के कोई जीव का प्रेव मिना करें नहीं तो पाइदे की बजाए नुक्सान भी हो सकता है अब ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को सेर करें और कमेंट करें प्रीटे देशिन उसका सेनल को सब्सक्राइब करें ज्यादा से ज्यादा कमेंट आने पर मैं जीव को लाइव दिखा दूंगा अगले वीडियो में तब तक ध झाल झाल